बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम जो लोग रखते हैं उकाडा की हिस्ट्री से दिल्चस्पी आईए उन्हें दिखाएं उकाडा की वीडियो डॉकमेंटरी दुनिया का बेहतरीन मुल पाकिस्तान पाकिस्तान का शानदार सुबा पंजाब और पंजाब का खुबसूरच शहर उकाडा किसी भी इलाका की तैजीब और उसके तमद्दून का मतालिया करने के लिए जरूरी है कि हम उसकी तारीख को गुरे दें कि उसकी तारीख का पसमंजर और नशेब और फरास क्या रहे हैं और मौझूदा हालत में पहुँचने के लिए ये किन किन अदवार से गुजरा है अगर इस रोश्नी में उकाडा को देखा जाए तो उसकी तारीख बताती है कि उसके सीने में बेशुमार नशेब और फरास दफन है कि ये यहां से गुजर कर मौजूदा हालत में पहुंचा है यहां के लोगों की बुदोबाश, तर्जे जिन्दगी, आर्किटेक्ट ये तमाम चीजे बताती है कि उकाड़ा की अपनी एक तारीख और अलग तशखुस है और हमारे मुलक पाकिस्तान की तरक्की में उकाड़ा ने हमेशा खास गिरदार अदा किया है गुजिश्टा दिहाईों में जो तबदीलियां आई हैं उकाड़ा भी इन से खासा मतास्र हुआ है ये तबदीलियां मौशी भी हैं और मौशरती भी जदीद इजादाद, मसलन मीडिया, टेकनालोजी और कम्प्यूटर की तरक्की के हवाले से फिर जो लोग मुलक से बाहर गए हैं उनके एकस्पोयर की वज़ा से उनके अजहान खुल गए हैं उनकी सोच का अंदास बदल गया है और खासकर तालीम की सहुरियात आम होने की वज़ा से एक नुमाया तब्दी लिआ है खासकर ओकाड़ा में कैड़िट कालिज का कयाम एक नुमाया और मस्पत तब्दीली है ये कॉलेज ना सिर्फ ओकाडा बलके मुलकी तरक्की के लिए एक एहम किरदार अदा करेगा क्योंके यहां से वो अफसरा निकलेंगे जो आगे चल कर इस अर्ज मुकद्स की पासबानी का फरीजा सरनजाम देंगे और ओकाडा तालीमी लिहास से पाकिस्तान में अपनी एक अलग शनाखत बनाएगा और यहां के स्टूडन्स मुलक के लिए सरमाया इफ्तिखार बनेंगे और आने वाली नसलें इस पर फखर महसूस करेंगी और अपने बज़र्गों के कारनामों को बबांगे दोहल सराहा करेंगी बाहर से आने वाला हर शक्स ये महसूस करता है कि ये एक विहतरीन शहर है ये एक ऐसा सेंट्रल पॉइंट है जहां से हर शहर तक रसाई बाहसाने ममकिन है वैसे भी उकाड़ा मस्तक्बिल करीब में एक जरई और मौशी हब के तोर पर उभर रहा है और यहां से फूटने वाली रोशनी की किरने हर सू पहलेंगी उकाड़ा शहर 19 सदी में आबाद हुआ जबके जिला उकाड़ा में शामिल कस्बाजात कदीम तारीख का हिस्सा है एक रिवायत के मताबक यहां उकां के दरख्ट हुआ करते थे इस लिहास से ये इलाका उकां वाला के नाम से मशूर हुआ उकां वन और क्री का दरख्ट ऐसे दरख्ट हैं जिनको काफी अर्सा तक पानी ना भी मिले तो ये परवरिश कर सकते हैं ये इलाका अपने जोगराफियाई महले वकू और बर्रे सगीर की दौलत मंदाना तरकी आफ़ता सियासी असकरी और मथभी रिवायात के हामल शेहरों की गुजरगा होने की वज़ा से यौरप और बस्ती एशिया के आने वाले हमला आवरों के कदमों तरे रौदा जाता रहा कबल मसीह के अजीम यौनानी हीरो सिकंदर आजम की यौरप से एशिया तक की आमद में जिला उकड़ा का खिता गुगरा, सत्गरा, दिपालपूर, बसीरपूर और हवेली लखा वो मकाम थे जिन्हों ने अपने जयालों और हुर्रियत पसंदों की मारफत उनके कदम आगे भरने से रोक दिये और ये शिकस्त खोरदा वापस लोटे इन इलाकों में गोगेरा, सत्गरा, हवेली लखा, बसीरपूर की तारीख तीन हजार साल पुरानी है उस जमाने में इस इलाका को हरपा तहजीब की दमदनी मरकजियत हासल थी जो तारीख में वादी सिंद की अज तीन तारीख गरदानी जाती है ये इलाका तुर्क, अरब, इरानी, लोधी, मंगोली, मुगल शेहनशाओं के इलावा मरहटों और हिंदों का मैदाने कारजार रहा इस इलाका में गुपता खानदान ने भी हकूमत की और ये इलाका सिख्खों के जिर असर भी रहा 1849 में इस इलाका पर अंग्रेज काबस हुआ, इस इलाका में अंग्रेज सरकार के खिलाफ 1857 में भरपूर मुझाहमत सामने आई, राय एहमद खान खरल, महर मुराद फत्याना और महर जलाल तरहाना शहीद समेट कई दूसरे जयालों ने हकूमत के खिलाफ जिहाद किया, औ लेकिन उन्होंने लॉर्ड बर्कले और पच्चास साथियों को कतल करके बेमिसाल जुरत और बहादुरी की मिसाल काइम कर दी, आखर इन नाकाबले फरामोश किरदार के मालक हुर्यत पसंदों को नूर्शा के करीब शिकस्त हुई, जिसमें बहुत से अफराद शहीद और बकिया को अंग्रेजों ने या तो फांसी दे दी या तमाम उम्र के लिए काले पानी भेज दिया, बर्तान्मी राज में द्रिया रावी पराबाद कबाल पर जुल्मों सित्म की इंतहा कर दी गई थी। नहीं करते, इन तमाम मंदर जबाला वाकियात को सामने रखते हुए ये रिवायत तसलीम करनी पड़ती है, कि उकाड़ा, उकड़ा का ही जदीद लफज है, जिसका मतलब इलाके की हुर्यत पसंदी और बहादुरी है, जबके उकाण वाले लफज की रिवायत गलत है, कि ज इस इलाका में एक्तिदार काइम किया, तो एक नया जिला काइम किया, जिसका सदर मकाम पाक पतन शरीफ था, 1852 में जलेई सदर मकाम द्रैरावी के करीब वाके कस्बा गोगेरा को बना दिया गया, 1857 की जंग अजादी के फोरण बाद, जलेई सदर मकाम मंट गुमरी मौज 1967 में इस जला के सदर मकाम का नाम मंट गुमरी से साहिवाल में तबदील कर दिया गया, 1915 में ओकावाला यानि ओकाड़ा को कस्बा तहसील करार दे दिया गया, 1949 में टाउन कमेटी को म्यूंसिपल कमेटी का दरजा दे दिया गया, कयाम पाकिस्तान के बाद, ओकाड़ा जिला ने मुल्की तरक्की में एक एहम किरदार अधा किया, और इसका शुमार बड़े मरकज और अजनास की मंटियों में होने लगा, मतहिदा हिंदुस्तान में ओकाड़ा की गल्ला मंटी से जो रेट निकलते, वो ही पूरे हिंदुस्तान में राइच और नाफिज अल अमल होते, यकम जुलाई, 1982 में ओकाड़ा को जिला का दरजा दे दिया गया, जिसमें दो तहसीलें ओकाड़ा और दिपालपौर शामल थी, बाद अध़ां रेनाला खॕर्ट को इस ने सब तैसील का दरजा देकर उनननिस सो बान्वे में तैसील का दरजा दे दिया गया जबकि बाकाइदा तौर पर जोडिशरी ने भी अपना काम शुरू कर दिया अगर उकाडा की सियासत की बात करें तो मुल्की सियासत में उकाड़ा को वाजे मकाम हासल है उकाड़ा की तारीख ने ऐसे ऐसे सियासतदानों को जनम दिया है कि उकाड़ा को वजीरों के शेहर के नाम से भी जाना जाता है उकाड़ा तीन तैसीलों यानि उकाड़ा दिपालपूर रिनाला खुर्द पर मुश्तमिल है जिला उकाड़ा में शामिल दूसरे कस्बाजात में दिपालपूर, रिनाला खुर्द, हुजरा शामुकीम, शेरगर, बसीरपूर, हवेली लखा, गुगेरा, सत्गरा, उकाड़ा च्छाउनी, फतहपूर, अख्तराबाद, मंडी एहमदाबाद, जबोका, लाशारिया, चू आईए, आपको दिखाएं, उकाड़ा की कुछ पुरानी और तारीखी जग हैं। पिला, मीर, चाकर, आजम, सत्गरा, ये बात वाज़े करते हैं कि उकाड़ा एक तारीखी शहर है। रुनाला खुद और उकाड़ा में अंग्रेज ने जब काष्टकारी का मनसुबा बनाया तो 1923 में लोयर बारी दौाब नहर निकाली। और जदीद आबादकारी के तहट चकूप को नमबर देकर इलाका में काष्टकारी का आगास किया गया। ओकाड़ा का ज्यादा तर्रकबा जरही है और इसी वज़ा से ओकाड़ा की घल्ला मंडी और सबजी मंडी को एक वाज़े मकाम हासिल है। काष्टकारी के हवाले से बात करें तो आलू चावल और मकई की पैदावार में उकाड़ा का नम इंतहाई शोहरत का हामल है। इसके इलावा गंदुम, गन्ना, कपास, सरसो, मकई, जवार, बाजरा और जों वखेरा की काष्ट भी होती है। और तकरीबन हर सबजी की पैदावार इस जमीन पर बासानी होती है। उकाड़ा, आलू और मकई की ना सिर्फ पाकिस्तान बलके एशिया की सबसे बड़ी मंडी है। उकाड़ा को दूद की नदी भी कहा जाता है। और मवैशियों की तादात के एतबार से पाकिस्तान भर में उकाड़ा पहले नमबर पर है। इस हवाले से एशिया का सबसे पहला एनिमल फार्म बहादुर नगर फार्म भी उकाड़ा में ही मौजूद है उकाड़ा के साहली कस्बाजात की बात करें तो गोगेरा के दामन से दर्याए रावी गुजरता है बसीरपोर, हवेली लखा और हुजराशा मुकीम का जिकर करें तो इसकी अराजी से दर्याए सतलुज गुजरता है बसीरपोर, हुजराशा मुकीम और हवेली लखा की एहमियत इसलिए भी है कि इसकी हदूद पर पाकिस्तान और इंडिया की बार्डर लाइन है जिला उकारा में वाके च्छाउनी, पाकिस्तान की दूसरी बड़ी च्छाउनी है और दिफाई लिहास से खास एहमियत के हामिल है बजर्गाने दीन की बात करें, तो हजरत कर्मा बाला शरीफ उकारा की पहचान है जबके दरबार हजदत शाह मुहम्मद गौस, अलमारूफ बाला पीर भी उकारा की पहचान है हजरत सेद इबराहीम, अलमारूफ दाउद बंदगी कर्मानी का मजार शेर गड़ में वाके है जबके हजरत सेद बहावल शेर कलंदर का मजार हुजरा शामकीम उकारा में है उकारा की खुबसूरती में एक खास इजाफा जहां लोगों को सहुदियात पहुचाने के लिए कसीर तादाद में तमाम महकमाजात एक ही जगा मुन्तकल कर दिये गए वापडा, जिला कॉंसल, डी पियो और डी सियो आफेस, कोर्ट और कचेहरियां, स्टेडियम और एजुकेशन डिपार्टमेंट तमाम महकमाजात एक ही जगा होने से उकारा एक मनफरिद एहमियत का हामल है नाजरीन, अब आईए, जिला उकारा की मुख्तलिफ तहसीलों और कस्बाजात का तारीखी पसमन्जर देखते हैं उकारा का रकबा तकरीबन एक सु आठानवे आशारिया छे मुरबा किलो मीटर है उकारा की जले हदूद जिन इजला से मिलती हैं उनमें ननकाना साहब, फैसलाबाद, साहिवाल, पाकपतन शरीफ, कसूर और इंडिया का जिला फिरोजबुर शामिल है एक सर्वे के मताबक जिला उकारा की अबादी 28 लाग है उकारा पाकिस्तान में गुंजान अबाद जिला है अगर उकारा को कारोबारी लिहाद से देखा जाए तो यहां की काफी ऐसी प्रॉड़क्ट्स है जिनका नाम ना सिर्फ पंजाब, बलके पाकिस्तान में भी शोरत रखता है जैसे इर्फान फॉर्मेसी का सबसे मशूर ब्रैंड शर्बत फॉलाद इर्फानी है सल्वा ग्रूप ओफ इंडस्ट्री का नेमत बनास्पतीगी अपनी डिमांड और पहचान रखता है रिनारा खुर्द में वाके मिचल्स फूर्ट फॉर्म की प्रॉड़क्ट्स दुनिया के कई ममालक में अपने आला टेस्ट की वज़ा से जानी जाती है उकारा शेहर की सौगात की बात करें तो यहां की मशूर सौगात में उकारा की मिठाई बहुत पसंद की जाती है जिसमें खास तोर पर उकारा की कलाकंद बहुत पसंद की जाती है और उकाड़ा में त्यार होने वाले सोने के जिवराद भी अपने आला मैयार और खासियत की वज़ा से अपनी पहचान रखते हैं और उकाड़ा शेहर की खुबसूरत मवासलाती निजाम की एक और खास बात भी आपको बताते चलें कि उकाड़ा गोल चोक से मुंसलिक चार बाजार और गोल चोक के चारो कार्नर्स में चार चोटे दर्वाजे चार चोटे दर्वाजों के आगे चार पीपल के दर्खत और चार पीपल के दर्खतों के नीचे चार नलके हुआ करते थे उकाडा गोल्चोक की ये खास बात कई टीवी चैनल्स पर भी ऑन एर हो चुकी है अगर उकाडा शहर में मुख्तलिफ पार्क्स का जिकर किया जाए तो इन में सबसे बड़ा और पुराना पार्क कमपनी बाग है जिसे अब सफदर शहीद पार्क के नाम से जाना जाता है जबके जनाह पार्क, फैमली पार्क, मिया मुख्मद जमान कमप्लेक्स पुरानी मालमंडी अकपर रोट की जगा पर इंतहाई जदीद पार्क बनाया गया है और उकाड़ा बाइपास पर सोजो वाटर पार्क बनाया गया है